आज हम सीखेंगे कोणों का मापन। पिछले अध्याय में हमने सीखा एक ही बिंदु से शुरू होने वाली दो किरण आपस में कोण यानी एंगल बनाती है। क्या सभी कोण एक जैसे होते हैं? सोचिए सोचिए। नहीं। हम देखते हैं कि दीवार और फर्श के बीच बनने वाला कोण सीढ़ी और दीवार के बीच बनने वाले कोण या सीढ़ी और फर्श के बीच बनने वाले कोण से अलग होता है। अगर घड़ी में हम एक सुई निश्चित स्थान पर रखें और दूसरी सुई को घुमाएँ, तो हमें अलग-अलग कोण प्राप्त होते हैं। कोण की अवधारणा को समझने के लिए हम इन कोणों को वर्गीकृत करते हैं। इन्हें वर्गीकृत करने के लिए हमें कोण कैसे नापते हैं यह ज्ञात होना जरूरी है। तो चलिए पहले हम जानेंगे कोणों का मापन। आपने अपने ज्यामिति बॉक्स में यह वस्तु जरूर देखी होगी। क्या बता सकते हैं इसे क्या कहते हैं एवं इसका उपयोग क्या है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। इसे हम चांदा यानी प्रोट्रैक्टर कहते हैं। इसका उपयोग हम कोण को मापने के लिए करते हैं। इसके वक्रीय किनारे यानी एज को 180 बराबर भागों में विभाजित किया हुआ होता है, जहां प्रत्येक भाग एक अंश यानी डिग्री कहलाता है। मापन हेतु इस पर बाईं और दाईं दोनों ओर से शून्य से 180 तक चिन्ह अंकित किए होते हैं। जैसे हम लंबाई को मीटर में, वजन को किलोग्राम में मापते हैं, ठीक इसी प्रकार हम कोण को अंश यानी डिग्री में मापते हैं, जिसे इस चिन्ह से दर्शाया जाता है। जैसे इस कोण का माप 90 अंश है, जिसे हम 90 डिग्री इस प्रकार व्यक्त करते हैं। चांदे के उपयोग से हम शून्य डिग्री से लेकर 180 डिग्री तक का माप ले सकते हैं। तो चलिए जानते हैं किसी कोण का माप कैसे ज्ञात किया जाता है। यहाँ देखिए, यहाँ किरण QP और किरण QR एक ही उभयनिष्ठ प्रारंभिक बिंदु Q से निकलते हुए कोण PQR बना रही है। यहाँ बिंदु Q कोण PQR का शीर्ष यानी वर्टेक्स है। इसी तरह किरण PQ और किरण QR कोण PQR की भुजाएं। चलिए इस कोण का माप ज्ञात करें। सबसे पहले हम चांदे को इस प्रकार रखेंगे कि इसके सीधे किनारे का मध्य बिंदु कोण के शीर्ष Q पर आए। चांदे को हम इस प्रकार समायोजित यानी एडजस्ट करेंगे कि सीधे किनारे पर दर्शाई गई रेखा कोण के किसी एक भुजा को पूरा पूरा ढक ले। यहाँ हम इसे भुजा PQ पर व्यवस्थित करेंगे। भुजा PQ दर्शाती है शून्य डिग्री कोण, इसलिए हम चांदे पर दर्शाई उस स्केल को पढ़ेंगे जिस पर PQ शून्य डिग्री से व्यक्त होती है। इसी स्केल पर आगे बढ़ते हुए हम देखेंगे कि कोण की दूसरी भुजा कौन से चिन्ह को दर्शा रही है। जैसे यहाँ भुजा QR 45 की रेखा को ढक रही है, यानी कि यह 45 डिग्री को दर्शा रही है। इससे अब हम कह सकते हैं कि कोण PQR का माप है 45 डिग्री। गणित में इसे हम लिखते हैं कोण PQR बराबर 45 डिग्री।
आज हमने सीखा कोणों का मापन। अगले वीडियो में हम सीखेंगे कोणों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अवधारणाएँ।